जय श्री राम। मैं डॉक्टर अंकित त्यागी, आपका अपना Astrologer, Numerologist, Lal Kitab and Vastu Consultant, आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं आपके इस अपने बेहद खास कार्यक्रम एस्ट्रो मूल मंत्र में। एक ऐसा कार्यक्रम जिसको आप सब लोगों का बहुत प्यार मिलता है और हम बहुत दिव्य शोध और बहुत रिसर्च करने के बाद, बहुत लोगों पर आजमाने के बाद, बहुत प्रैक्टिकल यूज करने के बाद इस उपायों को, इन छोटे-छोटे से उपायों को आप तक पहुंचाते हैं, इस मूल मंत्र को आप तक पहुंचाते हैं, ताकि आप भी अपने जीवन में खुशहाली ला सकें, ताकि आप भी अपने जीवन से दरिद्रता और दुख दूर भगा सकें, ताकि आप भी अपने जीवन से वो सब पा सकें जो आप पाना चाहते हैं। बस इसीलिए मूल मंत्र रोजाना आप तक पहुंचाते हैं। क्या है आज का मूल मंत्र विशेष जानेंगे। आज का मूल मंत्र उन सभी व्यक्तियों के लिए है जो जीवन में सफलता पाना चाहते हैं। और आज का मूल मंत्र नरक चौदस विशेष है, यानी छोटी दिवाली विशेष। छोटी दीपावली पर ऐसा कौन सा उपाय करें कि सफलता आपके कदम चूमे। अगर आप भी इनमें से एक हैं, आप भी चाहते हैं कि सफलता आपके कदम चूमे, तो आप आज का मूल मंत्र विशेष आपके लिए समर्पित है। अंत तक ये वीडियो देखिए, सफलता जरूर मिलेगी, ऐसा मेरा संपूर्ण विश्वास है। क्या करना है जानेंगे, क्या है आज का विशेष मूल मंत्र और कैसे इस उपाय को आपको करना है। कहते हैं, एक कहावत है और ये हमेशा आप सब लोगों ने सुनी होगी कि कचरा और गंदगी नकारात्मक ऊर्जा के सबसे बड़े स्रोत माने गए। घर के कचरे के साथ साथ ही मन के कचरे को साफ करना भी बहुत जरूरी है। इसलिए क्या करना है, नरक चौदस वाले दिन यानी छोटी दीपावली वाले दिन शाम के समय चार मुख मुखी, जो चार मुंह वाला दिया होता है, मिट्टी का दिया, मिट्टी का दीपक ही लेना है जिसमें चार तरफ मुंह हो, और पूर्व दिशा में मुख करके घर के मुख्य द्वार पर रखना चाहिए। बड़ा सा दीपक ले लें, उसमें तेल भर लें, घी भर लें, जैसी आपकी श्रद्धा हो, जैसा आपका बजट हो, और उसमें चारों तरफ बत्ती लगा करके घर के मुख्य द्वार पर अवश्य रखें। दीपावली, छोटी दीपावली वाले दिन, नरक चौदस वाले दिन, छोटी दीपावली को ही नरक चौदस के नाम से जानते हैं। और इस दिन नीले और पीले रंग के वस्त्र पहनकर भगवान यम की पूजा करें और घर की सफाई के दौरान निकला टूटा फूटा सामान भी फेंक दें। नरक चौदस के दिन तिल के तेल या सरसों के तेल में चौदह दीपक अवश्य जलाएं, तो आपके जीवन में सफलता जरूर आएगी और दरिद्रता आपसे कोसों दूर हो जाएगी। बहुत बहुत आभार आप सबका। अगर आपको हमारी ये वीडियोस पसंद आती हैं तो आप हमारा यूट्यूब चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। और हाँ, अगर ये वीडियोस आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारा फेसबुक पेज लाइक और फॉलो जरूर कर लें। हर वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए आप सबको मेरी तरफ से जय श्री राम।